अगर जता आपने वाद करेशू पन्नालाल पटेल में जेमनों पूरू नाम पन्नालाल नानालाल पटेल आतू जो पंडित यूगना समयगाडामा थाई गया पंडित यूगनेज आपने शाक्षर यूग तरीके उलखिये छे जेनों समयगाड़ो 1885 थी 1915 सुंदीनों छे तियूने उपनाम सहित्य जगतनों चमत्कार अने गुजरती सहित्यनु परम विश्माई छे जन्मा तेमनो जन्मा साथ में उगनीशो वार नारोज राजस्तान राज्ये में आवेला दूंगरपुर जिल्लाना मांडली गाममा धर हातू तेमना पितानु नाम नानालाल अने तेमनी मातानु नाम हीराबा हातू तेमना पत्नीनु नाम वाली बेन हातू तेमना पिता खेडू थता अने रामायन, उकाहरन अने अन्य धार्मिक वार्तावनु तेमना गाममा पठन करता हाता तेमना पीता पन्ना लालना नान प्रमाच म्नुत्यों पाम्या अने तेमनी माता हिलाबाये संतानों नो एकले हाथे उचेर करे होतो तेमना शिक्षन दर्मियान तेमनी गरेबी ना काराने तेमने अनेक अडचनों आवी हाती चो एपरेल उगरी सो नेविया सीना रोज तेवो अबन्दावाद मां ब्रेन हैंब्रेश थी तेमने अव्शान थाई होतो अब्यास अने व्यवसाई तेवो इडर नी सरप्रताप हाई स्कुल मां मांत्र चोथा दरोन सुन्दीच अब्यास करी शक्या हाथा तेमना साला जीवन दर्मियान तियो नाए उमाशंकर जोशी साथे मित्रता थाई हाती उमाशंकर जोशी पन गुजराती लेख हक चे जिखो ने गुजराती पाशानो प्रतम नान पीट पुरसकार मोडेल छे थोड़ा समय माटे तेमने डुंगर पुर्मा दारोना भठा पर मैनेजर तरीके नौकरी करी हाती तेमने तेमनी प्रथम नवल कथा अम्दावाद मा एक सद गुरुहस्त ना गरे नौकरी करता करता लखी हाती तेमने तेमी प्रथम टूकी वारता शेठ नी स्रद्धा उगनी सो चत्रीस मा लखी हाती पन्नालाल पटेल नी प्रथम टूकी वारता शेठ नी स्रद्धा हाती उगनी सो अग्णहेंशी मा वड़ोद्रामा मडेली गुजराती सहीत्य परिशद ना सरजन विभागना तियों प्रभमुख्राय हाता आप आपेला फोटा मा सरप्रताप हाई स्कूल ने जोहिशक हो छो जया उमाशंकर जोशी अने पन्नालाल पटेल साथे सह अध्याई तरीके बणया हाथा जीवन 1936 मा अबंदावाद मा मडेली गुजरात सहीत्य परिशद ना अथिवेश्वन मा तियो इडर ने शाड़ाना सहर दियाई उमाशंकर जोशी साथे तेमनो अचानक संपल्ग थायो वर्सो पची बढ़ने मित्रो ती जग्याई एकठा थाया अने तेमना उमाशंकर जोशी ना बोच्चा हन थी तेमने एटलेके पन्ना लाले सहीत्यो सरजननो प्राधम करेऊ पचीती तेमनी वार्ताओ मा गणाज गुजराती सामरीगों मा प्रगड थाय एक सह ग्रुवस्त मी मदद थी अमदावाद थी इलेक्टिक कंपनी मा नोकरी मेडवी अने पहला ओइल मेंग वची मीटर रेडिंग करनार वगरे तरीके पन तेमने कार्य करियो चार-पांच वरश मुंबई नी एन आर आचारियनी फिल्म कंपनी मा पठ कथा लेखक तरीके पन कार्य करियो त्यारबान वतन मांडली मा जही खेती न व्यवसाई अने साथे साथे लेखन प्रभूती करी साहीत या सर्जन पर्नालालनू साहीक्य सर्जन कुवज मोटू छे तेमा थी केकलिक परिक्षा लक्षी कुरूतियो अहीं आलिकवांबावेल जे आप्रमाने छे तेवे नवलकथामा वडा मुडा, सुर्भी, मिन माटी ना मानवी, नगद नारायन, अजवाडी रात अमासनी, एक अनोखी प्रीत, पार्तने कहो चड़ावे बान, शिव पार्वदी, भिश्मनी बान सैया, कुपजा अनिश्री कुष्ण, वगेरे नवलकथाओ लखी जे नवलिकामा तेवे सुख दुखना साथी, धर्ती आप्थिया छेटा, रंग मीनार बिन्नी, पन्नालाल पटेली श्रेष्ट वार्ताओ, अनिवीर्णेली नवलिकाओ, वगेरे तेमनी नवलिकाओ अन्नवलिकाओ शंग्राचे प्रक्रिनमा तेवे अलक मलक शर्जननी सुवण स्मर्णिका अने लोक गुंजन लख्युँ छे बार साहित्यमा तेवे देवना दिदेल वर्ता कलोल गुच, लोक मीनारा बार किलोल वगेरे लख्यु छे तो ये नाटक मां जमाई राज, चांदो शेशांवलो, सपनाना साथी, अललड छोकरी, स्वपन, मडेला जीव, पूण योगनु आजमन वगेरे लख्या छे तेवोनी आत्मकथा अलप जलप छे गणिवार प्रेक्षामा पूछाई छे, कि अलप जलप कोनी आत्मकथा छे, तो ए पन्नालाल पटेलनी आत्मकथा छे तेमने पोताना संगर्ष ना दिवसो ने वसंती दिवसो गणावे हाता तेमनी कृती कंकू पर्थी गुजराती फिल्म कंकू बनी हाती दुशकाड़नू आलेखन करती मानवेनी भवाय तेमनी किर्टी दा कृती छे ए एम्डी जानपदी नवल कथाओ जवारा गुजराती नवल कथामा ग्रामेन प्रजाना सुख दुखना आलेखनननों सशक्त प्रारम करे हतो पुरसकार तेमने उगणी सो पचास मा तेमने रणजी द्राम सुण चंद्रक एनायत करवा मा आवे हतो उगणी सो पंचेसी मा तेमनी रचना मानवीनी भवाय माटे साही तेमनो सर्वोच पुरसकार ग्नानपीट पुरसकार तेमने मड़े हतो उमाशंकर जोशी पछी ग्नाणफिट पुरक्षार मिरवनार त्यो बीजा गुजराती भाषाना लेखा खता उमाशंकर जोशी ना त्यो बाल गोठ्या मित्र हता तो आहती गुजराती सहित्यना खवी पन्नालाल पटेलनी गुजराती सहित्यनी आवीज परिक्षलक्सी माहिती माटे अमारे साथे जोड़ेला रहो तो ओडियो बुक गुजराती सहित्य सिरीज अस्तू